हिंदी एक राजभाषा और राष्ट्रभाषा। दोस्तों, आपने सुना होगा कि हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है, लेकिन हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा नहीं है। हेलो दोस्तों, मैं Shikha Maurya आपका epathshala चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भाषा के बारे में लिखा हुआ है। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाएं। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची भारत की भाषाओं से संबंधित है और इस अनुसूची में 22 भाषा, भारतीय भाषाओं को शामिल किया गया है। कुल कितनी भाषाएं हैं यहाँ पर? 22 भाषाएं हैं। इसके बाद सिंधी भाषा को पहली बार 21वें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा 1967 में और उसके बाद कोंकणी भाषा, मणिपुरी और भाषा और नेपाली भाषा को 71वें संविधान संशोधन अधिनियम 1992 में जोड़ा गया था। हाल में बानवे संशोधन द्वारा 2003 में बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली इन चार भाषाओं को 2003 में जोड़ा गया था। आठवीं अनुसूची से संबंधित संवैधानिक प्रावधान इस प्रकार हैं। अनुच्छेद 344 एक संविधान के प्रारंभ से पांच वर्ष की समाप्ति पर राष्ट्रपति द्वारा एक आयोग के गठन का प्रावधान है। यानी कि अनुच्छेद 344 एक के अंतर्गत कहा गया कि प्रारंभ के जो पांच वर्ष हैं उसमें राष्ट्रपति द्वारा एक आयोग का गठन होगा। तीन सौ इक्यावन में कहा गया कि हिंदी भाषा को विकसित करने के लिए इसके प्र, इसका प्रसार किया जाएगा ताकि भारत की जो मिश्रित संस्कृति है उसके सभी तत्वों के लिए अभिव्यक्ति के माध्यम के रूप में हिंदी भाषा कार्य कर सके। आधिकारिक भाषाएं, जैसा कि हमने पहले भी कहा कि भारत की सं, भारतीय संविधान में आठवीं अनुसूची में कुल 22 भाषाएं हैं। ये भाषाएं इस प्रकार हैं: असमिया, बंगला, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथाली, मैथिली और डोगरी। इन भाषाओं में से जो चौदह भाषाएं हैं, पहले संविधान में इन चौदह भाषाओं को ही शामिल किया गया था, लेकिन 1967 में सबसे पहले सिंधी भाषा को 21वें संविधान संशोधन के द्वारा आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था और वर्ष उन्नीस सौ बानबे में इकहत्तरवें संशोधन द्वारा कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, जिसे आप नमक द्वारा भी याद कर सकते हैं, ना से नेपाली, म से मणिपुरी और क से कोंकणी को भाषाओं को शामिल किया गया था। वर्ष 2003 में बानवे संविधान संशोधन आया और इसको प्रभावी किया गया 2004 में, जिसमें चार भाषाएं जोड़ी गई, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। आगे बात करते हैं हिंदी एक राजभाषा। भारत की कोई राष्ट्रभाषा नहीं है, हिंदी एक राजभाषा है। आपने बहुत बार सुना होगा कि हिंदी एक राष्ट्रभाषा है, लेकिन ये गलत है। हिंदी हमारे संविधान की राजभाषा है, यानी कि जिस भाषा में हमारे आ, सरकार का सारा कामकाज होता है, राज्य के काम कामकाज में जो भाषा इस्तेमाल की जाती है उसे ही हम राजभाषा कहते हैं। भारतीय संविधान में किसी भी भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं मिला है। भारत में 22 भाषाओं को आधिकारिक दर्जा प्राप्त है, जैसे कि हमने पढ़ा। हर साल देश में 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है और 14 सितंबर को ही हिंदी दिवस इसलिए मनाया जाता है क्योंकि हिंदी को 14 सितंबर 1949 में ही राजभाषा का दर्जा दिया गया था। आई होप ये सारा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होगा। हमारे चैनल से जुड़े रहें, आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर। Thank you.